हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे quantity index number. इससे पहले वाले वीडियो पे हमने देखा था price index number, आज हम देखेंगे क्लास quantity index number. जैसा कि हमने समझा था कि price index number होता क्या है और उसको किस तरीके से इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन को Solve कर सकते हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी quantity index number को Solve करना है। Price index number बेसिकली आपको प्राइस को इंडिकेट करता है और quantity index number आपके quantity को इंडिकेट करता है। यानी कि आप जितनी भी quantity परचेस कर रहे हो या उस ईयर में उस quantity की वैल्यू कितनी थी और उसके बेस पे अपनी Current year की quantity की वैल्यू कितनी है, ये दोनों को कंपेयर करना और कितना इंक्रीज़ हुआ या कितना डिक्रीज़ हुआ है स्टैटिकल मेथड से Solve करना, इसको हम बोल सकते हैं quantity. ठीक है, और इसको Index number में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अभी Index number जैसे मैंने बता चुका हूँ कि एक अजम्पशन बेसिस पे डेटा एनालिसिस हम करते हैं। ठीक है, एक पर्टिकुलर डेटा लेते हैं और उसके बेस पे हम एनालिसिस करते हैं। अब इस quantity index number में हम क्या करेंगे कि बेस ईयर की quantity को Current year की quantity से कंपेयर करेंगे और एक सम परसेंटेज एक quantity निकालेंगे कि इतनी quantity क्या हुई है, इंक्रीज हुई है या तो डिक्रीज हुई है। चलिए इसका हम फॉर्मूला देख लेते हैं, then इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे हम आते हैं। कहीं पे भी कुछ भी डाउट आएगा क्लास तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए यहाँ पे हम इसका फॉर्मूला देख लेते हैं on the basis of the base year. यहाँ पे हम बेस ईयर को रिप्रेजेंट करेंगे q0 से और Current year को q1 से, राइट। इससे पहले जैसे कि हमने price index number देखा था उसमें हमने P0 और P1 देखा था। प्राइस है तो P, quantity है तो Q, तो यहाँ पे Q0 और Q1, तो that is means ये बेस ईयर हो जाएगा आपका और ये आपका Current year हो जाएगा। ओके, तो अब क्या करना है क्लास, इसका फॉर्मूला देखना है हमें, फॉर्मूला समझना है, बहुत ईजी है इसका फॉर्मूला। जैसा हमने price index number में यूज़ किया था सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको quantity index number में यूज़ करना है। Summation Q one upon summation Q zero into hundred. ठीक है, तो ये हो गया इसका quantity index number का फॉर्मूला। चलिए आते हैं हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे। यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हो क्लास। फर्स्ट वन क्लास यहाँ पे गिवन है commodity one two three four five and base year यहाँ पे गिवन है quantity के one forty one twenty hundred two hundred two twenty five and current year यहाँ पे गिवन है क्लास hundred eighty seventy one fifty and one eighty five. तो चलिए इसको हम Solve करते हैं और फॉर्मूला में इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं। क्लास यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिख लिया हुआ है, टेबल टेबुलर फॉर्म में मैंने यहाँ पे इसका वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया हुआ है। अब हम देखेंगे इसका बेस ईयर यानी कि Q0 और यहाँ पे आएगा क्लास q1। हम इसका टोटल कर देंगे क्लास, यानी कि समेशन Q0 और समेशन P1, ये हमें फाइंड आउट करना है क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला है क्लास यहाँ पे quantity index number का। तो चलिए यहाँ पे इसका पहले टोटल कर लेते हैं एंड then इसको Solve करते हैं। ओके क्लास, इसको हम प्लस कर लेंगे तो zero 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 और यहाँ पे फाइव, तो फाइव आ गए क्लास, फोर सिक्स और eight, one two three फाइव सेवन, तो सेवन एटी फाइव इसका आंसर आ गया क्लास बेस ईयर का। अब Current year का देखते हैं, तो जीरो जीरो फाइव, तो लास्ट में यहाँ पे आ गया five zero eight seven five eight, तो that is means यहाँ पे आ जाएगा क्लास एटीन, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का टू थ्री फोर फाइव, तो ये आ गया आपका Current year का Quantity, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ यहाँ पे यूज़ करेंगे quantities index number, और इसका फॉर्मूला होता है class summation Q one divide by summation Q zero into hundred. Okay, summation Q one यहाँ पे हमने फाइंड आउट किया five eighty five divide by seven eighty five, right, और इसका हम इंटू हंड्रेड कर देंगे क्लास। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे, आप इजीली देख सकते हो कि फाइव से डिवाइड हो सकता है, ठीक है, आप फाइव से डिवाइड कर सकते हो या तो जैसे मैंने बताया कि आप उसको डायरेक्टली भी डिवाइड कर सकते हो। तो चलिए हम इसका आंसर देख लेते हैं। इसको डिवाइड करने पे इसका आंसर मिलेगा zero point seven four five two into hundred. आपको डेसिमल के बाद फोर डिजिट लेना होता है, क्योंकि अब हम यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो आपका डेसिमल है वो शिफ्ट हो जाएगा, राइट। तो सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव टू यहाँ पे आंसर आ जाएगा। और चलिए इसका स्टेटमेंट देख लेते हैं। यहाँ पे स्टेटमेंट लिखेंगे quantity index number is seventy four point five two, right. तो ये आपका आंसर हो गया क्लास quantity index number का। I hope ये जो quantity index number था ये आपको समझ गया होगा। कहीं पे भी कोई भी डाउट हो तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कीजिए। चलिए आते भी और एक सम पे, ठीक है, और एक quantity index number का सम देखते हैं और उसको समझते हैं। क्लास यहाँ पे नेक्स्ट सम देख सकते हो आप। यहाँ पे गिवन है class commodity base year current year. Commodity given है class A B C D E and base year यहाँ पे गिवन है three sixty, two eighty, three forty, one sixty and two sixty. And the class current year यहाँ पे गिवन है two forty, sorry four forty, three twenty, four seventy, two ten and three hundred. ये यहाँ पे कंटेंट आपको गिवन है क्लास। अब आपको क्या करना है, इसको प्रैक्टिकली बेसिस पे Solve करना है on quantity index number basis पे। तो चलिए क्लास यहाँ पे हम क्या करते हैं, अब quantity index number का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। Quantity index number that is mean summation Q one divide by summation Q zero into hundred, right. चलिए अब हमें समेशन चाहिए, that is में हम इसका टोटल निकालेंगे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं टोटल और यहाँ पे लिखेंगे समेशन क्यू जीरो और यहाँ पे समेशन q1। ओके, अब हम इसको प्लस कर लेते हैं क्लास, तो दैट इज मीन जीरो, ठीक है, सिक्स एट फोर सिक्स सिक्स, तो that is mean six three eighteen और प्लस ट्वेल्व, तो that is means thirty three carry हो गया। Five, five plus three eight, eight plus three eleven, twelve and यहाँ पे फोर्टीन।
यहाँ पे प्लस कर लेंगे ज़ीरो सिक्स, यहाँ पे एट, तो दैट इज मीन्स क्लास फोर आ जाएगा। Six, six plus seven thirteen, thirteen plus one fourteen, fourteen का four, one carry, seven eight twelve, twelve plus five that is mean seventeen, तो वन सेवन फोर जीरो। यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं क्लास, वन सेवन फोर जीरो और डिवाइड बाई वन थाउजेंड फोर हंड्रेड और इंटू हंड्रेड कर देंगे क्लास। यहाँ पे आप लोग ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल कर सकते हो, ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल कर दोगे तो आंसर आराम से आ जाएगा, ईजिली आ जाएगा। ठीक है, इसको डिवाइड करते हैं, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, थ्री बचा, दैट इज मीन्स यहाँ पे थर्टी फोर हो गया, तो फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, तो थर्टी फोर में से ट्वेंटी एट माइनस कर दो तो यहाँ पे सिक्स, दैट इज मीन सिक्सटी, तो यहाँ पे क्लास फोर टाइम पे जाएगा, फोर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी सिक्स, फोर रिमेनिंग बचा। ठीक है, यहाँ पे डेसिमल दे देंगे क्लास, तो दैट इज मीन्स ये ये हो जाएगा आपका फोर्टी, तो सेम टू टाइम पे लेके जाएंगे इसको, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, रिमेनिंग बचा क्लास ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को आप डिवाइड करेंगे हम तो एट टाइम पे जाएगा, क्योंकि वन ट्वेंटी हो रहा है और फोर्टीन एट ज़ा वन ट्वेल्व होता है क्लास, तो दैट इज मीन्स ये आपका आंसर आ जाएगा। डेसिमल के बाद हमें दो डिजिट चाहिए था क्लास, तो हमें दो डिजिट मिल गया है टू एट। तो चलिए इसका फाइनल स्टेटमेंट लिखते हैं यहाँ पे। तो therefore quantity index number is 124.28। तो ये हो गया आपका कंप्लीट सॉल्यूशन। तो चलिए क्लास, quantity index number में बस इतने ही आपका सम है। ठीक है, कहीं पे भी कुछ भी डाउट हो तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कीजिए। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे ValueIndexNumber.